गुट मॉनिं बच्चों हम आपको पिछली क्लास थर्ड और क्लास फॉर्थ जो भी मैंने कुछ को पाया है आपको वो आप से रिलेटेड है क्लास फिफ्थ क्लास रिवीजार करने से हो जाएगे क्लास फॉर्ड से चर्ट करते हैं जाता है प्रता क्लास फॉर्ड करते हैं इसके पहरे कि जो questions हैं, पिछली कच्छाओ में मैं आपको संधा चुका हूँ, बता चुका हूँ और आपके पिछली class पर ये वीडियो लेविंगे में इस class 3rd or 4th का तो ये बिल्कुल आपको समझने आज़ेगा, इस starting class आपको समझने आज़ेगा जो कुछ कुछ कुटा है, तो क्योंकि जैसे इस class आप भी आगे बढ़ती जाती है, कुछ नए questions उसमें आती जाते हैं, कुछ प्राद होते हैं, लेकिन hard तो कुछ नहीं होता, सब simple होता है, और बहुत अच्छी से आप साल बिलकर्द होगा, और साल बढ़ते हैं, आप पिछल कुछ आप भूलिए नहीं, तो कि पिछली class की questions हैं, आप आगे बढ़े मिलेंगे, पहले आपको उनको solve करना होगा, बाद भी नही questions को solve करना होगा, तो आप पिछली video देख लिए, फिर इसको solve करिए, चलिए, इंडियान ब्रेस वैले chart, जो कि आपके लिए नए आगे, तो इसको यह भी बहुत simple है, यह आप आप पुरा chart हो गया, यहाँ, इसके बारे भाई आपको कुछ बताता है, सबसे पहले यहाँ chart बनाने का अभ्यास कीजिए, इसका कितने total उपर की part को देए, 1, 2, 3, 4, 5, 5 part के, सबसे पहले आप यहाँ period, लिखिए periods, उसके बार, जो हम लिखने जा रहे हैं, उसके इंडियान प्लेस पे रिचार्ड के, अंतर्दक जोगी आते हैं, जैसे once, सबसे पहले हम लिखेंगे, o, n, e, s, once, once के कितने part बनेंगे, once में तीन पार्ट, जहां दीचिए, हमेशा, च सबसे पहले हम लिखेंगे, चाहिए आप आगे msc करेंगे, dsc करेंगे, जो भी कुछ करेंगे, math पढ़ते हैं, और इससे related कुछ होता है, पढ़ाते भी हैं किसी को आप, once में कितने part हो, बताएंगे आपको तीन पार्ट, बच्चों, once में तीन पार्ट होते हैं, once, is, और hundred, ये इसका सिम्बल है, आप पिछली कच्छाओं में बता चुका, once, once for home, 10 means T, 100 means H, तो ये period, कौन सा period है, once period में, once period में, कितने part होते हैं, टीन पार्ट, पार्ट में, प्लेस, once period में कितने प्लेस होते हैं, टीन, कौन-कौन से, once, 10th from 100, उसके बाद आता है, आपको थाउजंस, थाउजंस में, two प्लेस होते हैं, तो प्लेस होते हैं, एक थाउजंस, दूसरा तेंफ थाउजंस, फिर आता से लाइग, तीन थाउजंस, इसके लाक्स में भी two periods होते हैं, लाक्स और ten-लाक्स. इसके बाद आता है क्रोन क्रोन में भी थाई है, क्रोन के भी है, क्रोन के लिभाटे हैं, क्रोन के आपका देट गोड़ के क्रोन की सिम्बर है, जो हम必要 होता है. अब आई यह जैसे हमको कोई कोशन में लिया अब इसको हमें लिखना है कौना लगाना है यह जो भी कुछ करना अच्छा एक चीज़ और जब हम कामा लगाने ना तो पहला कामा लगाएं कि पहला कामा लगता है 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 कि पहला कामा अगर में इसे फिट करता है, तो 5 है न, 5 को रूंद तो ये, 1 स्प्रें 8 है, 10 स्प्रें 100 में 3 है, 100 में 1000 में 7 है, यहां 10,000 में 6 है, यहां, और लाइफ में 1 है यहां, और 10 लाइफ में 2 है. यानि 21 लाइफ, 21 लाइफ, 67,325, अगर कॉमा लगा, तो कहा लगा, 1,600 के बाद लाइफ, 1,600 के बाद लाइफ, तो जैसे हमारा कोश्चन से अब हमारा वुखाना है तो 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 तीन नंबर में बात कहला कमा लगता है हम यहां लगाएंगे उसके बार काममा लगता है तो तौन नंबर में देन नंगे बात को मारा कि को 10000 पे तेन थाउचन देन थाउचन दूसरा कमा तो 100 0001 यहां आपका कमा भी लगया और आपका प्लेस्ट में शाट पे फील्ड नी वह गया अगर आप चाहिए इसको वर्ड मिलिखना, शब्दों मिलिखना, तो आप इसको लिख सकते हैं, कि क्या, 21 लेट, 67,000, 67,000, 67,000, क्याँचा, 385, to 300, 385, एक जी किस पर भी पहले लिखने हैं, उसके आदस्थाई, पोशन आपका सॉल हो गया, सबसे पहले हमें पोशन देखां, प्लेस बैदी चार्ट मिलिखना, इसको फीट किया, फील हो गया, फील होने पाद उन्हें कामा दा रहा है, हमने बताया कामा कब लगता है, एक वन, अच्छा प्लेट कितने होते हैं, वन्स, मिरे साथ बूलिए, वन्स, टें務, सॉली, वन्स, थाँजन, लैग, उसके बन का करोगए, अब जो अबका प्लेस होता है, वन्स में कितने प्लेट होते हैं, एक हो गया उन्स, दूसरा हो गया टेs, तीसरा हो गया 100, कितने हुआई होन्स, प्लेस में 3 प्लेस, करोण पिरियट में टू प्लेस में इस के बद थी प्लेस होता है वान्स पिरियट में टू प्लेस उसके बाद सब में दोगो प्लेस होते हैं फिर मैंने इंको जैसे पीज़ी कच्छा नापस्वादाया और फिल किया फिल करने बद मैंने बताया के पहला प्लेस प्लेस त्री प्लेस यानि टीन नंबर के बाद पहला प्लेस प्लेस यानि तीन नंबर के बाद पहला प्लेस प्लेस यानि तीन नंबर के बाद पहला प्ले आइगे, ONCE के बाद, 10 के बाद, LAC के बाद जोभी ब्लूगा, सॉरी, ONCE के बाद 1000 बाद और LAC के बाद तो पहला कामा हुंगी हमाँ आप भराया जीए है जूम करके आप देखिजिएगा कि वर्फ प्रियेंट किवा तहला इन थाउसिंद में दूसरा फामा लायक पाद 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 अगया और पामा लगका और अधितनी है फिर हम पामा नगा दी पामा दाने को दगत आप सब उष्था है बोलता है कि आप इसको शक्तों में पीलिखिए वर्ड में पीलिखिए वर और जो कुछ बचता है रआइक हम आपको बता चुके आपकर में हुआ हम क法 निट ल॑न के सब करेंगे उसमें fat four a जब देंगे और लगद लगद आपके वो शॉल्ट हो जाएंगे और लास यही एक कुशन बचा था की आपको कैसे को करना है तो अगर यह आपका किया मुलाता है तो आपके साइड आउट किये मुलाते हैं यही कोशन आप अच्छे समझे जोन रहे हैं हमें कॉल करिए और हमारे नमर को कॉल करिए हम आपका जो प्राइब को सौल करें लिए प्राइब कोशन आपके पहले सक्साइब के इसकी अलावा इसके अलावा कोशन पर है हमने सुनधा दिया है आपका प्लेस वैलू कलर टीजिट कुछ डीजिट है और प्लेस वैलू हम आपको सिंपल नादमा लगी उसे समझा ने कि इसको जरूर बनाएगा लड़न कर लीजी क आपको और जिसने से पीरियेट चार्ट बनाएगा है और अफिर प्लेस इसके बाद यह कोशन हमका पच्ता है प्लेस बैस बैसे समनों की तापर एक कुशन बच्ता है अगर अगर कि कॉमा घना तो सिस्थाया वन स्थिरियेट की बार अजन्डिद की बार थाउजन तीन थान्द की बार ग्दूसरा कॉमा अगर करूर है तो लैक और तीन नहीं तो नहीं जाएगे अचा पढ़े हैं कैसे? 39,061,246 फिर आग वर्स टेस करका पढ़ लेंगे लिखी लेंगे हैं वर्स टेस हंडर्ड थाउजिंद टेन थाउजिंद लेंगे हम लिख दिलिया पढ़ने के लिए अपनी सुझा से पढ़ने के लिए अचा अब लेंगे आप चाहे जिस उखी ढंग से अपने भूब में प्लेस बैली पढ़के लेकिन एक सिम्पल तरीका होता है जो कि लग्वोग बच्चों को आसानी से समझना रहता है प्लेस बैली पर आप छोटे में कर सकते हैं सिम्पल से कर सकते हैं किसी का भी जैसे एक बार हम आपको किसी का भी पूशें या तो सभी का निकाने इन सब का या तो अगर सब का निकाना हों पूश करना नहीं यहां हम लिखेंगे शॉल पोशन आपका उपली खाला हूँ रिखेंगे शॉल फिर इस तरीके से वार्स तो इसके उपली चेंगे अमला रहे लिखा अब वर्स मिल सिक्स इसको हम दो तरी स्टेश कर सके रहें शीज वर्स कर सब वन हम इसको मॉल्टिप्लाई कर रिख सकते तो शीज़ समझाव शीज़ आएगा ऐसे रिख सकते हैं पिर हमें रिखना है फोर फोर का अब पोमिट क्या नचाना है टेसवेलिट। ज्एब शीज का प्रेसद रिखना से तो 4, 10 means 10, तो हम 10 से क्या करने मुटिप्लाई करेंगे, we will have 40, और अब I have 2, तो 2 लिखेंगे, 1 से 100, मतलब किसे मुटिप्लाई करा, 100 से, तो 100 से मुटिप्लाई कर लिया, 200 हो गया, फिर जितने भी है नमबर, हम सब को बारे का यसे निकाल सकते हैं, ठीक, ऐसे, आप उस सम्झाने भी उने कहा कि, 1 पे 1 का मुटिप्लाई, 10 पे 10 का, 100 पे 100 का, 1000 पे 1000 का, तो गया से मुटिप्लाई करेंगे, कुछ लोग ऐसे भी कटते हैं, अगर ऐसे भी है, तो इसको 6 लिप दिये, बस, क्योंकि 6 बज़ा 6 होता है, 4 का निकालता है, तो 4 लिखतो, और 4 के बाद कितना निकालता है, 1 नमबर है, एक ही नमबर लिखता, 4 बाद एक ही नमबर लिखता, 4 लिखने पांच, एक जीरो बढ़ादा, 2 का निकालता है, तो 2 लिखतो, 2 के बाद कितने नमबर है, 2 तो 1 और 2 लिखतो, और इसके बाद आख भी ही न, कि 1 के बाद 1, 2, 3 नमबर है, तो आघ एक जीरो बढ़ादाईगे, 1, 2, 3, 6 का कुछ रहा है, तो 6 लिखिए, और 6 के बार कितने नुबर है, 1, 2, 3, 4, तब 4 0 बढ़ा दीजिए, 9 का कुछ रहा है, 9 लिखिए, और 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 0 बढ़ा दीजिए, ठीक है? अब आशे की प्लेस रहा है, किसी का ही प्लेस रहा है, यह तरीका यह है, मतलब दो तरीका हो गया, अब पूरा नहीं अगर पूस रहा है, अगर सिर्फ कह रहा है, मान लिखिए 3 है, अब मान लिखिए कि आपने बुक में यह कलर नहीं, क्या лайक है, एक नमबर, कुरा नमर लिखा है, और एक नमर आपका कलर किया गया है, अब इसी का मात्र मुचुँ कि आप बताएए क्या, इसका प्लेस मेरों बताएए, अब पीरीड बताएए, हमने कौन पुक्स पीरिएड से बताया है ones period है उसके बाल 1000 period है ones period होगया 1000 period होगया lakhs period होगया करोन period होगया अब पुछे रुषा है इस colored digit का period बताई है तो lakhs में कौन से period है जाइब है अब लेक पिरियन में आप इसको पहले प्लेस वैलू शार्ट बनाएंगे श्री टरहने तो लेक पर यह वह अपने आपा जाए गाए गाए और अगर कहा कि है इसका आप प्लेस्ट रहन हम आप है कि इसका प्लेस रहें पीजि़ा और और मंटिप्लाइग मेंट हैं कि प्लेस करना मिस थर्टी लेक उसका प्लेज बेड़ी क्या हो गया थर्टी लेक ऐसे पी कर सकते हैं जूसरा तरीका जैसे मैं आपको बताया कि थी का फूसरा है ना मल्टिप्लाई यहां नहीं करना रहा है तो थी का फूसरा है तो थी लिख लिए और इसके बाद दित्के नमर है वो एक दो तीन चार पांच छे तिछे जिए जिए लगा दिए तरीक गदिए मतना 30े लेक तो इस ठीका फ्लेस रवी क्या हुआ 30 लेक रिखे के फ्लेस रहूं कि इसकोर्ट कुछ थर्टी गया है पिरिएट इसकोर्ट नू लैएक्स तो इस थ्री का पिरिएट क्या हो गया है लैएक्स और प्रेस रेन थर्टी गया है ठीक है ओके तो ऐसे आपके कोश्चन जो है तक हो जाएंगे तो आपका एक्सरसाइज निखत्र हो जाएगा पुछू और तमाज को कोश्चन है वो भी साल्व हो जाएंगे तो अभी तक प्लास थर्ड फॉर्थ और फिफ्ट तक पहला एक्सरसाइज है कमबाइड जो आपने कुछ बताया है परने इन यूट वीडियो देखिए और अच्छे से शोर्व के कोश्चन को एक दाउन माइन फ्रेश करके कोश्चन साल्व करिए पूरा कोश्चन साल्व हो जाएगा अफ्रा नहीं साल्व होगा कुछ इसके लिए मैं बूँ आप आपक कुछ बताया है और पूरा कोश्चन साल्व करी सबसे बड़ी बार क्लास मस्मिक बिल्कुल क्लास मिस्म नहीं करना है आज डेट है सेविक्ष्टीन से लेकर चिकने क्लास चालना है डेवाइड आपको देखने हैं सौल्व करने हैं तो आप रगाए वीडियो देखनेंगे पूरा आपको सब्सक्राइब करने हैं और लगातार वीडियो देखने लिए और आगे वीडियो आपके लिए टास देखनेंगे थैंक्यू